हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। हम पढ़ेंगे महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत। यह महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत F.B. Taylor महोदय जी के द्वारा 1908 ईस्वी में दिया गया, जिसका प्रकाशन 1910 में हुआ। यह सिद्धांत काफ़ी महत्वपूर्ण सिद्धांत है। महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है क्योंकि ये पृथ्वी के महाद्वीप एवं महासागर के विस्थापन को बताता है, के प्रवाह को बताता है। और इसके पूर्ववर्ती जो सिद्धांत थे वो महाद्वीप एवं महासागर के निर्माण की प्रक्रिया को संकुचन के माध्यम से बताते हैं, अर्थात पृथ्वी का संकुचन हुआ फिर महाद्वीप एवं महासागरों का निर्माण हुआ। लेकिन ये एक सिद्धांत है, ये सिद्धांत टेलर जी द्वारा दिया गया। यह सिद्धांत एक प्रथम सिद्धांत था जिसने महाद्वीप एवं महासागरों का निर्माण प्रवाह के माध्यम से बताया, महाद्वीपों के प्रवाह के माध्यम से बताया। इसलिए यह सिद्धांत काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आइए हम इसे पढ़ते हैं। यह सिद्धांत F.B. Taylor महोदय द्वारा दिया गया। तो सिद्धांत को हम 3-4 सेगमेंट में बांट के पढ़ेंगे। पहले हम सिद्धांत के बारे में जानते हैं, उसके बाद सिद्धांत का उद्देश्य क्या रहा, उसके बाद परिकल्पना टेलर महोदय ने क्या की सिद्धांत को देने के लिए, उसके बाद सिद्धांत की अभियांत्रिकी मतलब सिद्धांत का प्रारूप पर चर्चा करेंगे। लास्ट में हम आलोचना करेंगे सिद्धांत की। तो टेलर महोदय ने यह सिद्धांत दिया। यह सिद्धांत 1908 ईस्वी में प्रतिपादित किया गया, 1910 ईस्वी में प्रकाशित हुआ। और ये सिद्धांत प्रवाह क्षेत्र में प्रथम प्रयास माना जाता है। प्रवाह क्षेत्र में प्रथम प्रयास प्रथम प्रयास, इसका अभिप्राय आप समझ रहे होंगे कि यह सिद्धांत प्रवाह के माध्यम से महाद्वीप एवं महासागर की रचना को बताने वाला प्रथम सिद्धांत है। हालांकि इसके पूर्व, इस सिद्धांत के पूर्व महाद्वीप एवं महासागरों के प्रवाह के बारे में अपना मत दिया, के बारे में बताया, लेकिन एक सिद्धांत नहीं दिया। वो थे स्नीडर महोदय। स्नीडर महोदय मत दिया प्रवाह के बारे में, प्रथम मत दिया स्नीडर महोदय ने। तो अगर स्नीडर महोदय ऑप्शन में रहें तो स्नीडर महोदय ही सही होंगे, स्नीडर नहीं रहें तब टेलर महोदय सही होंगे। टेलर महोदय एक सिद्धांत को लेकर के आए, स्नीडर महोदय ने कोई सिद्धांत नहीं दिया। सिर्फ ये उत्तरी अमेरिका और यूरोप में पाए जाने वाले कोयले की समानता, जो कोयले पाए जा रहे थे तो उसमें समानता को बताया और समानता के माध्यम से इन्होंने कहा कि जो है महाद्वीपों का प्रवाह हुआ था। उसके बाद देखते हैं ये सिद्धांत 8 में प्रतिपादित हुआ, 10 में प्रकाशित हुआ, प्रवाह क्षेत्र में प्रथम प्रयास रहा, टेलर महोदय द्वारा दिया गया और इसके बारे में सबसे पहले स्नीडर महोदय ने बताया और प्रथम प्रयास माना जाता है टेलर महोदय जी का सिद्धांत के रूप में लाने का। तो आइए हम उद्देश्य पर चर्चा करते हैं। ये उद्देश्य, परिकल्पना, इन सब में क्यों कैटेगराइज किया गया? असल में ऐसा कि जब कोई सिद्धांत ये है, जब ये सिद्धांत है तो इसका कोई उद्देश्य रहा होगा सिद्धांत को देने के लिए और इसकी कोई परिकल्पना की गई होगी। जब थीसिस लिखते हैं, अपना शोध प्रबंध जब लिखेंगे, नेट करने के बाद पीएचडी करेंगे, तो उसमें आप अगर जिस टॉपिक पर लिख रहे हैं टॉपिक को लिखना पड़ेगा, टॉपिक के बारे में, फिर टॉपिक का एक उद्देश्य, एक एम, एक टारगेट अपना बनाना होगा। तो टारगेट बनाने से के बाद आपको एक परिकल्पना निर्धारित करनी होगी। उस परिकल्पना को आधार बनाकर परिकल्पना रूपी सीढ़ी के माध्यम से आपको सिद्धांत तक, आप सिद्धांत तक पहुँचेंगे। तो इस तरह से ये उद्देश्य ये बनाए, परिकल्पना बनाई, फिर से सिद्धांत को दिया। तो इनकी उद्देश्य इनका क्या रहा, इन्होंने देखा कि उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका में वलित पर्वत थे। उत्तरी अमेरिका में राकी, दक्षिणी अमेरिका में एंडीज, आल्पस था यूरोप में, महा हिमालय था। ये टर्टरी युग के जो वलित पर्वत थे ये पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम ये विद्यमान थे। तो उन्होंने सोचा कि ऐसा क्यों हुआ है, ये उत्तर दक्षिण, पूरब पश्चिम दिशा में ही क्यों हैं। तो आप देखेंगे उत्तरी अमेरिका में राकी है, दक्षिणी अमेरिका में इंडीज है, तो उत्तरी और दक्षिणी दिशा में क्यों है, पूरब पश्चिम दिशा में क्यों है? तो इसको सॉल्व करने के लिए इन्होंने उद्देश्य बनाया वलित पर्वतों की व्याख्या करने के बारे में। वलित पर्वतों पर्वतों की व्याख्या। कौन से वलित पर्वत? तृतीयक युग के, तृतीयक युग के। अब ये इनका उद्देश्य रहा, तृतीय युग के वलित पर्वतों की व्याख्या करने का उद्देश्य इन्होंने बना लिया। अब उसके बाद हम इनकी परिकल्पना के बारे में जानेंगे। तो इनकी परिकल्पना जो रही, परिकल्पना में ये बताते हैं, परिकल्पना की शुरुआत ये, सिद्धांत की शुरुआत ये करते हैं टर्शियरी युग से। टर्शियरी युग 13 करोड़ पूर्व टर्शियरी युग था, पूर्व माना जाता है। तो टर्शियरी युग में ये बताते हैं कि जो है पृथ्वी पर दो पिंड थे, दो पिंड थे, दो पिंड कौन से थे? पृथ्वी पर दो पिंड थे, दो पिंड थे। नंबर 1 लारेशिया, नंबर 2 गोंडवाना लैंड। ये आपका लारेशिया जो था, दो पिंड थे, लारेशिया उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव। ये लारेशिया हो गया आपका, ये गोंडवाना हो गया। इन्होंने परिकल्पना की कि पृथ्वी पर स्थलखंड के रूप में लारेशिया उत्तरी ध्रुव में था, गोंडवाना लैंड दक्षिणी ध्रुव में था। और ये स्थलखंड तीन, इन स्थलखंडों में तीन परतें थी। कौन कौन सी तीन परतें थी? वो परतें थी जो है, तीन परतें थी, तीन परतें थी, सियाल, सीमा और निफे। फिर ये कहते हैं कि जो सियाल था सीमा पर तैर रहा था, सियाल सीमा पर तैर रहा था, सियाल सीमा पर तैर रहा था, अर्थात ये इसकी ऊपर लारेशिया गोंडवाना लैंड का जो ऊपरी पार्ट था सियाल, उस नीचे वाले पार्ट पर सीमा पर तैर रहा था। और ये बताते हैं किसी क्रिटेशियस काल में, ये घटनाएं सारी क्रिटेशियस काल की हैं। किस काल की हैं? क्रिटेशियस काल की हैं, ठीक है। तो इसी क्रिटेशियस युग में, क्रिटेशियस काल में चंद्रमा की उत्पत्ति होती है। चंद्रमा की उत्पत्ति हुई। अब कैसे हुई चंद्रमा की उत्पत्ति? पृथ्वी के घूर्णन, पृथ्वी के घूर्णन, पृथ्वी के घूर्णन और अपकेंद्रीय बल द्वारा, अपकेंद्रीय बल द्वारा, इन दो बलों के माध्यम से, घूर्णन और अपकेंद्रीय बल के माध्यम से चंद्रमा की उत्पत्ति हुई। अब चंद्रमा की उत्पत्ति कैसे हुई उस पर चर्चा करते हैं हम। तो ऐसे हुई चंद्रमा की उत्पत्ति कि जब यहाँ पे दो पिंड थे, लारेशिया था, नीचे गोंडवाना लैंड था। अब पृथ्वी पूरब से पश्चिम दिशा की तरफ घूम रही थी और जब ये घूम रही थी तो अपकेंद्रीय बल काम करने लगता है। अपकेंद्रीय बल काम करता है पृथ्वी पर कि घूमने से दो बल काम करता है, एक अपकेंद्रीय बल और एक अभिकेंद्रीय बल। अभिकेंद्रीय बल घूमने से अपकेंद्रीय बल काम करता है और अभिकेंद्रीय बल पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण अभिकेंद्रीय बल काम करता है। तो अपकेंद्रीय बल क्या है? जो पृथ्वी अपने जिस शक्ति के माध्यम से वस्तुओं को बाहर की तरफ धकेलती है, और अभिकेंद्रीय क्या है? जो अपनी तरफ खींचती है। तो अपकेंद्रीय बल काम कर रहा था तो पृथ्वी जिसके कारण से, अपकेंद्रीय बल के कारण से ये स्थलखंड जो है भूमध्य रेखा की तरफ खींचे और खींचे और पृथ्वी में उभार आ गया। ये खींचे और पृथ्वी में उभार आ गया। तो उभार इस प्रकार से आ गया, मान लो ऐसे पृथ्वी में उभार आ गया और ये उभार जो है धीरे धीरे बड़ा होता चला गया और इतना बड़ा हो गया कि पृथ्वी से टूटकर अलग हो गया और आकर ये चंद्रमा के रूप में दिखाई देने लगा। तो ये आके उभार टूट कर यहाँ आ गया, चंद्रमा बन गया। तो ये किस प्रकार से, अगर इसको हम प्रैक्टिकल रूप में देखें तो किस प्रकार से होता है, ये केंद्रीय बल कैसे काम करता है। जैसे कुम्हार के आपने चाक को देखा होगा, जब कुम्हार अपने चाक को घुमाता है तो जो मिट्टी में ऐसे हाथ लगाता है तो मिट्टी अपने आप ऊपर उठने लगती है, ऊपर मतलब बर्तन बनने लगता है, मिट्टी ऊपर उठने लगती है। तो इसी प्रकार से जब ये पृथ्वी ऐसे घूमती है तो पृथ्वी में उभार आने लगता है, अपकेंद्रीय बल काम करने लगता है। तो अपकेंद्रीय बल काम किया, फिर उभार अलग टूट कर अलग हुआ और पृथ्वी की और चंद्रमा की उत्पत्ति हो गई। ये tailor mahoday जी की एक कल्पना है, परिकल्पना है, उन्होंने ऐसा बताया। और ये tailor mahoday भी बताते हैं जो वर्तमान में प्रशांत महासागर है उसके स्थान पर जो है पहले चंद्रमा थी, जब चंद्रमा अलग हो गया तो वहाँ पे गड्ढा बन गया, जब गड्ढा बन गया तो चंद्रमा आपकी बन गई, ओ सॉरी गड्ढा बन गया तो वही गड्ढे का एक पार्ट चंद्रमा रहा, चंद्रमा अलग हुआ तो गड्ढा बन गया। तो ये इनकी परिकल्पना रही। तब सिद्धांत की अभियांत्रिकी के बारे में देखते हैं। सिद्धांत की अभियांत्रिकी क्या रही? सिद्धांत की अभियांत्रिकी। अब tailor mahoday जी बताते हैं कि इतना होने के बाद अब ये अपने सिद्धांत की शुरुआत करते हैं। कहते हैं कि पृथ्वी में दो बल काम करने लगे, दो बल, दो प्रकार के बल काम करने लगे। ठीक है, अब इसके बाद जब चंद्रमा टूटकर अलग हो गया तो चंद्रमा से ज्वारीय बल काम करने लगा। नज़दीक थी चंद्रमा पृथ्वी के, जब नज़दीक थी तो ज्वारीय बल अधिक था। आज जितना ज्वारीय बल है जिससे ज्वार और भाटा के लिए ज्वार उठता है उससे करीब हजारों गुना अधिक ज्वारीय बल रहा होगा तब। तो ज्वारीय बल दो प्रकार का बल काम करने लगा, कौन कौन सा? ज्वारीय बल, दूसरा अपकेंद्रीय बल। अपकेंद्रीय बल तो काम कर ही रहा था, तो अपकेंद्रीय और ज्वारीय बल। तो ज्वारीय बल जो है काम की अपकेंद्रीय बल, तो ज्वारीय बल के कारण, अपकेंद्रीय बल के कारण पृथ्वी में इस पृथ्वी के स्थल खंडों का प्रवाह दो दिशाओं में हुआ, दो दिशाओं में हुआ। अभी अपने सिद्धांत के अभियांत्रिकी के बारे में बात कर रहे हैं। तो ज्वारीय बल के माध्यम से पश्चिम दिशा में प्रवाह हुआ, पश्चिम दिशा में महाद्वीपों का प्रवाह हुआ। जो लारेशिया और जो गोंडवाना लैंड थे इनका पश्चिम दिशा की तरफ प्रवाह हुआ, यानी कि ये जो है टूटकर अलग हुए, पश्चिम दिशा में ये जाने लगे। ठीक है, अब इसके माध्यम से विषुवत रेखा की ओर, अब ये अपकेंद्रीय बल से विषुवत रेखा की ओर आ ही रहे थे, विषुवत रेखा की तरफ और अधिक आने लगे, विषुवत रेखा की ओर।
अब क्या होता है, जब ये पश्चिम की तरफ काम करने लगा, एक बल विषुवत रेखा की तरफ काम करने लगा, तो ये लारेशिया और गोंडवाना लैंड टूट गया, पूर्ण रूप से टूट गया। ये लारेशिया जो है दो भागों में टूट गया, गोंडवाना तीन भागों में टूट गया, चार भागों में टूट गया। तो इसे मिटा देते हैं थोड़ा सा। लारेशिया ये था, गोंडवाना लैंड। तब ये जब टूटा तो क्या होता है, पश्चिम दिशा की तरफ इसका एक पार्ट जाने लगता है, ये पश्चिम दिशा की तरफ जाने लगा। पहले सबसे पहले क्या हुआ, ये पार्ट जो है भूमध्य रेखा के करीब आया, ऐसा था। उसके बाद ये भूमध्य रेखा के करीब आया, कैसे, किस रूप में, ऐसे ये पार्ट हुआ, दूसरा पार्ट ये रहा, ये लारेशिया हो गया, ये गोंडवाना लैंड हो गया। और ये ध्रुवों को छोड़ करके उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को ये छोड़ करके भूमध्य रेखा की तरफ आ गए। अब केंद्रीय बल के माध्यम से विषुवत रेखा की ओर इनका आगमन हुआ। अब क्या होगा, दूसरा बल जब ज्वारीय बल काम किया तो ये क्रैक हो गया, ये टूट गया। जब ये टूटा यहाँ से तो ये पश्चिम की दिशा में चला गया, यहाँ पे मान लीजिए ये आ गया, ठीक है, जो आपका उत्तरी अमेरिका है। और ये टूटा, ये भी यहाँ पे आ गया, ठीक है, आपका दक्षिणी अमेरिका हो गया। और ये भूमध्य रेखा की तरफ जा ही रहा है और ये अलग पश्चिम की दिशा की तरफ भी आने लगा टूट करके। तो जब ये यहाँ पर टूटा और पश्चिम की दिशा में आने लगा तो क्या क्या प्रक्रियाएं होती हैं। अब यहाँ पे ये भी टूट गया, क्या बोलते हैं इसे, भारतीय उपमहाद्वीप, इंडो ऑस्ट्रेलियन, जो ये यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया का पार्ट और भारत का पार्ट भी टूट गया, अलग हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे लारेशिया दो भाग में टूटा, उत्तरी अमेरिका और जो है यूरेशिया, जिसमें यूरोप और एशिया है, आपका गोंडवाना लैंड, दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका ये हो गया, इंडो ऑस्ट्रेलिया हो गया, इसमें टूट गया। तो अब क्या हुआ, जब ये स्थलखंड विषुवत रेखा की तरफ आगे बढ़ा तो उत्तरी गोलार्ध में आपका यहाँ पे खाली स्थान बन गया, रिक्त स्थान हो गया। तो यहाँ पे बीच बीच में जो है खाड़ी बन गए, जलसंधियाँ बन गई, सागर की रचना हो गई। तो यहाँ पे डेविस स्ट्रेट हो गया। उसके बाद लेब्राडोर सागर, यहीं पे बैफिन की खाड़ी, यहाँ पे लेब्राडोर सागर, ठीक है, डेविस स्ट्रेट। तो यहाँ पे उत्तरी ध्रुव में इन सारे जो है सागरों स्ट्रेट का निर्माण हुआ। और दक्षिण में जो है अंटार्कटिका के चारों तरफ रास सागर का निर्माण हो गया, अंटार्कटिका के चारों तरफ। और उसके बाद जो है the Australian bite जो है, ऑस्ट्रेलियन बाइट का निर्माण हो गया, ठीक है। असल में जब कोई स्थलखंड यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे एक नैरो एरिया है, यहाँ पे एक छोटा सा एरिया है। जब ये चीज़ इस नैरो एरिया से, इस छोटे से भाग से, ये कबर है मान लीजिए, जब ये कबर जो है यहाँ से है, यहाँ पे एक कबर चढ़ी हुई है छोटे क्षेत्र में, और जब इस कबर को हम खींचेंगे और खींच कर किसी बड़े क्षेत्र में हम फैलाने की कोशिश करेंगे, बड़े क्षेत्र में चढ़ाने की कोशिश करेंगे, तो ये जो है कबर बीच बीच से यहाँ से फटेगी, ऐसे ऐसे यहाँ से फटने लगेगी, यहाँ से ऐसे फटने लगेगी ऐसे। फिर क्या हुआ, इसी कारण से यहाँ पे जो है राज दक्षिणी ध्रुव में राज सागर, Australian Bight, Davis Strait, Baffin की खाड़ी, उसके बाद लेब्राडोर सागर इत्यादि की जो है रचना हुई। अब ये पश्चिम की तरफ आ रहा है। पश्चिम की तरफ क्यों आया? पृथ्वी के चंद्रमा के ज्वारीय बल के माध्यम से। जब पृथ्वी रोटेट कर रही थी, घूम रही थी, तो उसके रोटेशन में ज्वारीय बल के माध्यम से रुकावट पैदा हुई। ज्वारीय बल पृथ्वी का उसे रोकने लगा। जब वो रोकने लगा, ठीक है, जब वो रोकने लगा तो ये जो है टूट गया, टूट गया और ये आगे बढ़ गया और ये पीछे छूट गया। जब वो रोकने लगा तो ये पीछे, ये पार्ट जो है पीछे छूट गया पश्चिम की दिशा में, और इसका प्रवाह पश्चिम दिशा में हो गया। और ये भूमध्य रेखा की ओर अपकेंद्रीय बल के माध्यम से आया। अपकेंद्रीय बल के साथ में ज्वारीय बल का भी योगदान रहा संयुक्त रूप से। उसके बाद हम देखेंगे कि इसी तरह से अब बात करेंगे वलित पर्वतों की जो व्याख्या करना चाहते थे महोदय जी, तो वलित पर्वतों की जो व्याख्या चाहते थे करना, तो कैसे व्याख्या किए? तो जब ये आपका उत्तरी अमेरिका पश्चिम की ओर प्रवाहित हुआ, देखिए उत्तरी अमेरिका पश्चिम की ओर प्रवाहित हुआ, हुआ, जिससे रॉकी पर्वत और फिर दक्षिणी अमेरिका प्रभावित हुआ, दक्षिणी अमेरिका प्रभावित हुआ। उसके बाद क्या हुआ, उससे क्या हुआ, एंडीज पर्वत का निर्माण हुआ। जब ये प्रवाह हुआ तो यहाँ पर जो दबाव पड़ा, यहाँ पर जो जमाव था, यहाँ पे जो सागर में निक्षेप जमा था उसमें दबाव पड़ा तो यहाँ पर्वत का निर्माण हो गया, यहाँ पे निर्माण हो गया पर्वत का, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, जब ये अफ्रीका जब उत्तरी दिशा में विषुवत रेखा की तरफ जाने लगा तो यहाँ पे जब प्रभाव दबाव पड़ा तो यहाँ पे एटलस का निर्माण हो गया, एटलस का निर्माण। और जब ये यूरेशिया दक्षिण की तरफ विषुवत रेखा में की ओर आने लगा तो यहाँ पर जो है आल्प्स का निर्माण हो गया इटली के पास, तो आल्प्स का निर्माण हुआ इसी तरह से। और यहाँ पे जब भारतीय उपमहाद्वीप उत्तर दिशा की तरफ गया तो यहाँ पे जो है आपका हिमालय पर्वत का निर्माण हो गया, ठीक है, इसी तरह। और जब ये महाद्वीप प्रवाहित तो हो रहे थे ज्वारीय और अपकेंद्रीय बलों के माध्यम से, तो यहाँ पे जहाँ पे जो है अवरोध उत्पन्न हुआ, वहाँ पे ध्रुवीय चाप का निर्माण हुआ, अर्क का निर्माण हुआ। तो जहाँ अवरोध हुआ वहाँ पे जो है ध्रुवीय चाप मतलब तोरण द्वीपों का निर्माण हुआ। जैसे कि आप देखेंगे प्रशांत महासागर में छोटे छोटे द्वीप हैं, जापान वगैरह छोटे छोटे द्वीप हैं। कहा जाता है कि ये फिनलैंड वगैरह, तो कहा जाता है कि ये सॉरी फिनलैंड नहीं फिलीपींस, तो ये जो है तोरण द्वीप हैं, आर्क हैं। तो ये जब इनका प्रवाह हो रहा था महाद्वीप का, तब ये रुकावट, जब रुकावट हो गई तो वो जो है वहीं पे रुक गए। तो जापान वगैरह, फिलीपींस वगैरह जो छोटे छोटे द्वीप हैं प्रशांत महासागर में, तो उसकी व्याख्या इन्होंने किया। और सबसे मुख्य बात ये रही कि इन्होंने अपने वलित पर्वत की व्याख्या कर दी कि वलित पर टर्टेरी युग के वलित पर्वत क्यों उत्तर से दक्षिणी दिशा में है, पूरब से पश्चिम की दिशा में है। इनका मुख्य उद्देश्य पूरा हुआ। और इसके साथ में जो है इन्होंने व्याख्या संपूर्ण महाद्वीप की कर दी कि महाद्वीप महासागर का निर्माण कैसे हो गया, और इनकी यह व्याख्या ही प्लेट विवर्तन के सिद्धांत का एक आधार साबित हुई। इनका सिद्धांत आधार साबित हुआ, जिसके कह सकते हैं कि इनका सिद्धांत एक नींव का काम किया, जिसके ऊपर प्लेट विवर्तन की जैसी इमारत बनी, जो कि सर्वमान्य इमारत है, जो कि सर्वमान्य सिद्धांत है। कुछ और रह गया है, हाँ, अब आलोचना के बारे में थोड़ा सा देखेंगे। आलोचना, इनकी आलोचना इस प्रकार से की जाती है कि इन पर्वतों, ललित पर्वतों का निर्माण के बारे में जो ये बताए, ये हजारों किलोमीटर का प्रवाह बता दिए महाद्वीपीय महासागरों का, जबकि 30 से 40 किलोमीटर अगर प्रवाह करा दिया जाता तो इतना इनफ था महाद्वीप एवं पर्वत पर्वतों के निर्माण के लिए। तो हजारों किलोमीटर इन्होंने बता दिया। दूसरा आलोचना ये की जाती है, अगर चंद्रमा की जब उत्पत्ति हुई उस टाइम करीब था पृथ्वी के, तो चंद्रमा के ज्वारीय बल के माध्यम से पृथ्वी की रोटेशन क्या होनी चाहिए थी, रोटेशन रुक जानी चाहिए थी, रुक जानी चाहिए थी। क्यों? ज्वारीय बल के कारण, ज्वारीय बल के कारण। जो चीज़ें हमने लिख नहीं पाए, हम जो चीज़ें वो चीज़ हम बोल दिए, शायद समझ में आ गया होगा। तो अगली बात क्या होती है कि ये कहते हैं कि इनका जो सिद्धांत था ये नहीं बताता है कि जो टर्टिरी युग था, जो तृतीयक युग था, इसके पूर्ववर्ती जो पर्वत थे उनकी व्याख्या नहीं कर पा रहा है इनका सिद्धांत, तो वो किस प्रकार से प्रकट हुए पृथ्वी पर। तो इस प्रकार से इनका सिद्धांत रहा, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। आगे चल के हम वेगनर का सिद्धांत पढ़ेंगे, जो कि इसी तरह ही है। तब तक के लिए thank you, जय हिंद।